Hi guys, welcome back to our YouTube channel diploma world. आज की इस वीडियो में हम आपको first semester, third semester, fifth semester यानी कि ऑड सेमेस्टर के एग्जाम के बारे में अपडेट देने वाले हैं, तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरी सभी यू यूपीबीटी के जितने भी स्टूडेंट जो हमारे चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। तो दोस्तों अब अब एक चीज़ समझिए कि आपके जो एग्ज़ाम 27 तारीख से होने वाले थे वो किस तरीके से वो अब वो 27 तारीख से तो नहीं होंगे, ये लगभग कंफर्म हो चुका है। क्योंकि देखो आज तारीख हो चुकी है 23, 40% से अधिक ऐसे स्टूडेंट अभी बाकी हैं जिनको आप आपने यूपीबीटी के जो ऑड सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो भरने के लिए रह गए हैं। ठीक है, अब आज क्या होगा, आज 23 तारीख जो है आज होगा आपके एग्जामिनेशन फॉर्म की जो डेट है उसको एक बार फिर ओपन किया जाएगा और एक बार फिर डेट को खोला जाएगा, ताकि जो भी छात्र छात्राएं वंचित रह गए हैं एग्जामिनेशन फॉर्म भरने से उन वो अपने एग्जामिनेशन फॉर्म आराम से भर सकेंगे। ठीक है, आज 23 तारीख है तो लगभग तीन दिन, मेरा मानना है तीन दिन एग्जामिनेशन फॉर्म की जो डेट है उसको बढ़ाया जाएगा, 13 से 26 किया जाएगा। अब 27 से एग्जाम स्टार्ट था, आज 23 तारीख है, चार दिन अगर एग्जाम 27 से होंगे तो चार दिन तो बचे, तो चार दिन में ना तो कोई आपकी डेट शीट आने वाली है, ना ही देखो अभी डेट शीट आई है, ठीक है, ना ही आपके एडमिट कार्ड आए हैं। और मेन चीज़ जो होती है आपके रोल नंबर, नामावली, ठीक है, रोल नंबर अभी तक आपके रोल नंबर भी आपकी यूनिवर्सिटी ने जारी नहीं किए हैं, ना ही सेंट्रल लिस्ट अभी तक आपके बोर्ड ने जारी की है। ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे सवाल हैं। तो 27 जो एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं वो 27 से स्टार्ट नहीं हो पाएंगे, ये लगभग 100% अब श्योर हो चुका है। तो पहला जो ऊपर डाउट है कि 27 से एग्ज़ाम होंगे तो वो आप दूर कर लीजिए, आपके एग्ज़ाम 27 से नहीं होंगे। अब आपके बहुत बड़ा सवाल है कि अब आपके एग्ज़ाम कब स्टार्ट होंगे और सेमेस्टर के। तो देखो मेरा मानना है कि जब जब यूटी यूपीबीटी कोई डेट देती है एग्जामिनेशन एग्ज़ाम कराने की, तो उस डेट से एक या दो दिन पहले वो डेट शीट जारी करती है, यानी कि 25 या से लेके 27 के बीच में आपकी डेट शीट जारी हो जाएगी। 100% आपकी ये श्योरिटी है, ठीक है, हमारी है, ठीक है, 25 से 27 के बीच में। कल जावेद मुस्तफ़ा सर जी ने भी ये नोटिस दिया था कि आपके जो एग्ज़ाम है वो अब 27 से नहीं होंगे, आपके एग्ज़ाम को आगे बढ़ाया जाएगा, आपके एग्ज़ाम जनवरी में होंगे, लेकिन कौन सी जनवरी में होंगे वो भी आप समझ लीजिए। देखो आपके आ, आज मतलब मान लीजिए 27 तारीख को ही डेट शीट आती है, ठीक है, तो डेट शीट जब आएगी तो आपके जो एग्ज़ाम होंगे 10 जनवरी के बाद से ही स्टार्ट होंगे, ये भी कंफर्म ही है, ठीक है। कम से कम तेरह, तेरह से 20 दिन देता है बोर्ड आपके एग्ज़ाम कराने के लिए, ठीक है। तो 13 से 20 दिन आराम से दस, 10 के बाद ही स्टार्ट होंगे, क्योंकि डेट शीट देने के बाद कम से कम 10 दिन तो दिए ही जाते हैं आपके एग्जामिनेशन कराने के लिए, क्योंकि 10 दिन में भी बहुत ही मुश्किल से कार्य हो पाता है। तो मेरा मानना है कि 10 दिन से अधिक दिए जाएंगे, क्योंकि देखो 10 दिन में क्या क्या कार्य होगा। पहला जो कार्य होगा वो आपका रोल नंबर जारी किया जाएगा, नामावली।
दूसरा कार्य होगा आपका सेंटर लिस्ट जारी की जाएगी, ठीक है। तीसरा कार्य होगा आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, ठीक है। तो तीन बहुत बड़े ये मुख्य पार्ट होते हैं आपके एग्जाम कराने के। तो तीनों कराने में बहुत समय लगता है, लेकिन मेन चीज़ तो अभी यही है कि आपके एग्जामिनेशन फॉर्म सब बच्चों के भर जाएं, क्योंकि देखो एग्जामिनेशन फॉर्म उन्हीं छात्र छात्राओं के अभी तक भर पाए हैं जिनका जो रीचेक का रिजल्ट है वो आ गया है, या फिर जिसने रीचेक भरा ही नहीं था, जो क्लियर पास थे उनके ही। लेकिन ऐसे छात्र छात्राएं कम से कम चालीस परसेंट के आसपास ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका रीचेक का रिजल्ट अभी भी सून दिख रहा है। तो जब तक वो रिजल्ट क्लियर नहीं हो जाता तब तक आप अपने एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाओगे, ठीक है। तो बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिसका एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाए हैं। तो आज दोपहर तक मे बी या दस ग्यारह बजे तक आपके पास अपडेट आ जाएगी कि एग्जामिनेशन फॉर्म की जो डेट है, लिंक है, उसको एक बार फिर ओपन कर दिया गया, आपके एग्जामिनेशन फॉर्म फिर से भरे जा रहे हैं, ठीक है। जब तक एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरे जाएंगे, जब तक एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरे जाएंगे तब तक आपके आगे की जो कार्रवाई है वो नहीं होगी, क्योंकि एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के बाद ही आपके रोल नंबर आपकी बोर्ड जारी कर पाएगा और उसी हिसाब से जब पता चलेगा कि कितने स्टूडेंट्स ने फॉर्म भरा है, कितने स्टूडेंट्स एग्जाम में बैठ रहे हैं, तो उसी हिसाब के आपकी जो सेंटर लिस्ट है वो जारी होगी स्टूडेंट्स की संख्या को देखकर, ठीक है। तो वेट कीजिए अपडेट का, लेकिन ये कंफर्म हो चुका है कि आपके जो एग्जाम है जनवरी में होंगे वो भी दस जनवरी के बाद कभी भी स्टार्ट हो सकते हैं। दस जनवरी से पहले बिल्कुल भी कोई भी संभावना नहीं है स्टार्ट होने की, ठीक है। तो वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।